सब्सक्राइब कीजिए महेश टेक्निकल चानल को प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब के लिए तो मेरा नमें महेश आप देख रहे महेश टेक्निकल तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको बता हूंगा आप किस तर से यूटiوب पर 4K वीडियोज को देख सकते हो तो गाइज आप 4K रिजॉल्टियूशन में किस तर से यूटiوب वीडियो देख सकते हो उसी के बारे में आपको बताऊंगा तो simply आप पर हम YouTube आप open करने के बाद हम simply आपर music type कर लेते हैं उसके बाद आप फिल्टर में आपके 4K सिलेक करना है और apply कर देना है तो आपके सामने आएंगे 4K वीडियो तो इसमें से कोई भी वीडियो आप play करके देख सकते हैं तो हम इसे play करते हैं और simply आप 3.0 पे click करेंगे resolution चेक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा 1080p max तो यह जो quality है guys यह full HD quality है यह हमें 4K quality नहीं देती है तो हम किस तरह से 4K वीडियो को 4K resolution में देख पाएंगे तो इसी के बारे मैं आपको बताने वाला हूं तो guys इसे enable करने के लिए on करने के लिए आपका phone जो है वो rooted होना चाहिए तो इस बात का आपको ध्यान रखना है आप कुछ भी कीजिए अपने bootloader को unlock कीजिए recovery method यूज़ कीजिए king root method यूज़ कीजिए कोई भी method यूज़ कीजिए बस आपका phone rooted होना चाहिए आपके phone में root access होना चाहिए तो root related videos मेरे चानल पर बहुत आपको मिल जाएंगे अगर आपको phone rooted नहीं है तो आप अपने phone को आराम से root कर सब कोगे तो जैसे आप root check अपने phone को यहां से आप root check application से check कर सकते हो कि आपका phone properly root हुआ है यह नहीं तो हम यहां पर चेक कर लेते हैं तो चेक करते हैं आपका route permission grant हो जाएगा और यहां पर आपको पता चल जाएगा कि आपका phone rooted है तो मेरा यहां पर phone rooted है तो guys rooted phone होने के बाद आपको एक application डाउनलोड करनी है तो उस application की link description में दे दूँगा आप directly डाउनलोड कर सकते हैं वहां से भी या फिर आप Google Play Store पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसका नाम है build prop editor तो इस application को डाउनलोड करके आपको open कर लेना है और आपको यहाँ पर root permission access दे देना है तो मैंने यहाँ पर already root permission access दे दिया है इसके बाद जो आपको आगे का काम करना है वो है एक code आपको ज़रुत पड़ेगी तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ मैं आपको notepad को open कर लेता हूँ यहाँ पर एक code है जिसको आपको copy करना है clipboard में तो वो code मैं आपको description में provide कर दूँगा आप वहाँ से directly copy कर सकते हैं इस तरह से आपको इसे copy करना है पूरा का पूरा और simply से copy कर लेना है copy करने के बाद आपको simply जाना है build prop editor में edit option पे यहाँ पर click करना है और scroll down करते हुए एकदम last में आ जाना है आपको तो चलिए हम आ जाते हैं यहाँ पर आने के बाद आपको simply space देना है दो space दे देते हम इसे इसके बाद आपको वो code जो है यहाँ पर आके paste कर देना है देख लिजे आप paste करने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर save button पर click करना है save and exit पर click कर देना है तो save हो चुका है तो एक बार हम वो आपर check कर लेते हमारा code properly save हुआ है यह नहीं तो आप scroll down करके check कर लिजे आपका code properly यहाँ पर save हुआ है यह नहीं आप ध्यान से डाले कुछ भी चीजे छुटनी नहीं चाहिए उसके बाद इतना होने के बाद जब आपका code set हो जाएगा तो आपको अपने phone को reboot करना है restart कर देना है तो चलिए हम यहाँ से restart कर लेते हैं तो यह थोड़ा time लेगा थोड़ा wait कर लेते हैं तो हमारा phone यहां पर boot हो चुका है तो आपको सबसे पहला क्या करना है आपको YouTube application का data जो है वो clear कर देना है तो चलिए हम यहां से इस setting पर जाकर applications में जाते हैं और यहां से हम simply YouTube application का data clear कर देंगे तब ही यह trick काम करेगी direct open ना करे वरना trick काम नहीं करेगी तो simply यहां से हम YouTube find कर लेते हैं और यहां पर आने के बाद आपको यहां पर clear data नीचे की तरफ option मिल जाएगा तो उस पर हम click कर देंगे और यहां पर आपको दो option मिलेंगे clear data और clear catches का तो आपको simply data को clear कर देना है तो चलिए हम data को clear कर देते हैं उसके बाद आपको अपने YouTube application को open करना है अब आप 4K वीडियो अपने Android phone पर देख पाएंगे तो चलिए देख लेते हैं यह काम करती है यह नहीं तो simply इसे load होने देते फिर यहां पर मैं music type करता हूँ आप कुछ भी type कर सकते हैं 4K वीडियो के लिए तो मैं आपको simply आपको demo दे रहा हूँ उसके बाद यहां पर मैं filter कर देता हूँ यहां पर 4K select करके apply कर देता हूँ तो ही 4K वीडियो आएंगी वरना नहीं आएंगी आप 2K और 4K वीडियो भी देख पाएंगे अपने YouTube चैनल पर या फिर YouTube पर तो आप बहुत ही simple है guys एक code ही डालना होता है उसके बाद आप YouTube पर 4K वीडियो देख पाएंगे बस आपका phone rooted होना चाहिए तो guys बहुत simple trick है अगर आपको यह trick पसंद आती है तो like कीज़े, share कीज़े, subscribe कीज़े हमारे चैनल को जिसका नाम है महिष टेकनिकल्स तो guys इस code का link या फिर मैं code जो है वर description में लिख दूँगा तो आप simply वहाँ से copy कर सकते हैं और build prop editor application में paste करके save कर लिजएगा Thank you so much for watching guys Thank you